हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ खास ऐसे तीन से चार लक्षण बताने वाले हूँ जिसके बेसिस पर अगर आप एक दिन भी रिलेशन बनाते हैं महीने के उस एक दिन, तो भी आप गर्भ धारण कर सकते हैं। अगर बहुत टाइम से आप ट्राई कर रहे हैं, गर्भधारण नहीं कर पा रहे हैं, ओवुलेशन टाइम आप नहीं समझ पाते हैं, तो कुछ खास ऐसे लक्षण बता रही हूँ जिन पर अगर आप ध्यान देते हैं और जिस एक दो दिन वो लक्षण आपको दिखाई देते हैं उस दिन अगर आप संबंध बनाते हैं तो आपके 100% Pregnant होने का चांस रहता है। तो चलिए फिर जान लेते हैं उन लक्षणों के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, वीडियो अगर आप लोगों को यूज़फुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। ओवुलेशन मेंस्ट्रुअल साइकिल या फिर यूं कहिए कि पीरियड साइकिल का एक हिस्सा है। इस दौरान ओवरी एग रिलीज करती है और इसी दौरान स्पर्म से फर्टिलाइज होने पर गर्भधारण किया जा सकता है। इस दौरान शरीर में कई सारे लक्षण भी नजर आते हैं जो बताते हैं कि ओवुलेशन का सही समय आ गया है या फिर ये शुरू हो गया है। तो ओवुलेशन के वक्त महिला के शरीर में सबसे पहला बदलाव होगा शरीर का तापमान बढ़ना। जनरली एक महिला की बॉडी का टेम्परेचर 97 टू 97.5 फ़ारेनहाइट रहता है, लेकिन ओवुलेशन के टाइम आपकी बॉडी का टेम्परेचर 97.6 से लेकर 98.6 फ़ारेनहाइट तक इंक्रीज हो जाता है। इसका कारण ये होता है कि ओवुलेशन के आसपास होने वाले हार्मोन में बदलाव के कारण बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। दरअसल जब ओवरी से एग निकलता है तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बढ़ने लगता है, इस कारण महिला की बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ने लगता है, जिसे पहचान कर आप कंसीव कर सकते हैं। तो जिस दिन आपके पीरियड्स खत्म होते हैं उसके अगले दिन से आपको हर सुबह उठकर अपना बॉडी टेम्परेचर चेक करना है और पेपर पर आपको नोट कर लेना है। जिस दिन आपका टेम्परेचर स्लाइटली इंक्रीज होगा उस दिन आपका ओवुलेशन डे होगा। दूसरा है स्टिकी वजाइनल डिस्चार्ज। ओवुलेशन के वक्त महिला के शरीर में दूसरा बदलाव म्यूकस में चेंज होना होता है। उस टाइम पर जो डिस्चार्ज आना शुरू होता है यह एकदम क्लियरी या ट्रांसपेरेंट डिस्चार्ज होता है और बहुत स्टिकी होता है। अगर हम दो उंगली के बीच लेते हैं तो उसमें से जो तार छोड़ते हैं जो कि ओवुलेशन डे का एक हेल्दी शाइन होता है। अगर आप इस टाइम अपने पार्टनर के साथ में इंटरकोर्स करते हैं और आप प्रेगनेंसी चाहते हैं तो आप प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। अगला लक्षण है ब्रेस्ट टेंडरनेस। जब आपका ओवुलेशन होता है तो कई लेडीज़ की जो ब्रेस्ट है उसमें पेन होता है और कई बार तो ब्रेस्ट को छूने पर अधिक दर्द महसूस होना भी आपको ये इंडिकेट करता है कि ओवुलेशन हो रहा है। अगला लक्षण है लोअर एब्डोमिनल पेन। ओवुलेशन के दिनों में अक्सर महिलाओं को पेट के निचले हिस्से में अधिक क्रैम्प्स आते हैं और कई बार क्रैम्प्स की जगह पेट के निचले हिस्से में हल्का हल्का दर्द भी होता है और ओवुलेशन के समय के बाद ये अपने आप खत्म हो जाता है। इसके अलावा कुछ और लक्षण भी हैं जैसे बच्चेदानी का मुंह खुला और सॉफ्ट होना, सिर दर्द होना, मूड स्विंग चेंज होना, सेक्स इच्छा बढ़ना।
ये बदलाव हर महिला के शरीर में ओवुलेशन के समय दिखाई देता है। हर महीने महिला के शरीर में एक मैच्योर एग रिलीज होता है। अगर इस टाइम पे पुरुष का स्पर्म महिला के अंडे से मिलता है तो महिला माँ बन सकती है। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।